हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Balak Gyan में। दोस्तों आज हम आप लोग के लिए जो chemistry है ना, chemistry का chemistry का जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हुए हैं, ठीक है ना। पहले जो क्वेश्चन है, सांद्रता किसे कहते हैं? तो किसी विलायक में विलय की घुली हुई निश्चित मात्रा को सांद्रता कहते हैं, ठीक है ना। किसी विलायक में विलय की घुली हुई निश्चित मात्रा को सांद्रता कहते हैं। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, हेनरी का नियम क्या है? तो देखिए, किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब विलयन में उपस्थित उस गैस की मोल अंश के समानुपाती होता है। हेनरी जो है एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने अपना नियम दिया था। उन्होंने बताया था कि किसी गैस की वाष्प अवस्था में आंशिक दाब विलय में उपस्थित उस गैस के मोल अंश के समानुपाती होता है, ठीक है। <clears throat> चलिए अगला जो है पॉइंट, <clears throat> राउल्ट का नियम। तो राउल्ट के नियम के अनुसार देखिए कि वाष्पशील द्रव के वाष्पशील द्रव के विलयनों में प्रत्येक घटक का आंशिक दाब विलयन में उसके मोल अंश के समानुपाती होता है। राउल्ट भी एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा था कि वाष्पशील द्रव के विलयनों में प्रत्येक घटक का आंशिक दाब विलयन में उसके मोल अंश के समानुपाती होता है, ठीक। और अगला जो क्वेश्चन है चौथा नंबर, अनुसंख्या गुण किसे कहते हैं? तो किसी विलयन के वे भौतिक गुण जो इकाई आयतन में उपस्थित विलय की कणों की संख्या पर निर्भर करता है, ना कि उसकी प्रकृति पर, उन्हें अनुसंख्या कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए राउल्ट के नियम क्या है। तो देखिए राउल्ट को जो है पांचवा क्वेश्चन है कि वे विलयन जो ताप तथा दाब की समस्त स्थिति पर, यानी कोई भी स्थिति हो उस स्थिति पर राउल्ट के नियम का पालन करता है तो वो आदर्श विलयन है। अगला क्वेश्चन जो है अनादर्श विलयन। तो वे विलयन जो ताप और दाब की समस्त स्थिति पर राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता है उसको अनादर्श विलयन बोलेंगे, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, अनादर्श विलयन के जो है ना दो भाग होते हैं। तो क्या है वो धनात्मक विचलन होता है और वो ऋणात्मक विचलन होता है। तो धनात्मक विचलन में क्या होता है ये हम लोग देख लेते हैं। ये राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन दर्शाता है। ये विलयन का आयतन विलय तथा विलायक के कुल आयतनों से अधिक होता है। वहीं पर देखिए दोसर का जो है ऋणात्मक विचलन में ये राउल्ट के नियम से ऋणात्मक विचलन को दर्शाता है। ये विलयन का आयतन विलय तथा विलायक के कुल आयतनों से कम होता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, क्वथनांक किसे कहते हैं? तो वह ताप, दोस्तों देखिएगा, वह ताप जिस पर किसी द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो उसे क्वथनांक कहते हैं, ठीक है ना। और हिमांक देखिएगा, वह ताप जिस पर किसी द्रव एवं ठोस गैस दोनों अवस्था का वाष्प दाब समान हो जाता है वह द्रव का हिमांक कहलाता है। हिमांक का मतलब दोस्तों जमना होता है, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, विसरण किसे कहते हैं? दोस्तों विसरण देखिएगा किसको कहते हैं, तो पदार्थ के अणु जो है अधिक सांद्रता वाले क्षेत्र से क्षेत्र से कम सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर स्वतः गति करता है, जब तक कि क्या है सभी जगह द्रव समान ना हो जाए, ठीक है ना। तो अभी तक वो क्या होता है, अणु जो अधिक सांद्रता वाले से कम में आते रहेगा। कहने का मतलब है दोस्तों देखिए यहाँ पर कोई बर्तन है, इसमें पूरा भरा हुआ है, ठीक, और यहाँ पर कोई खाली है, ठीक है, और यहाँ से हमने पाइप एक डाल दिया, तो बताइए कि इसका जो है जल इसमें कब तक आएगा, तो जब तक ये इसमें बराबर इस पाइप के यानी इधर का जल इधर के बराबर नहीं हो जाता है तब तक विसरण की प्रक्रिया होती रहेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है परासरण क्या होता है, तो देखिए परासरण दोस्तों क्या होता है कि अर्धपरागमय झिल्ली के द्वारा जल के अणुओं कम सांद्रता वाले विलयन से अधिक सांद्रता, वही दोस्तों अभी परासरण हम लोग विसरण देखे थे ना, तो ठीक उसके उल्टे परासरण में भी होता है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है व्युत्क्रम परासरण किसे कहते हैं, तो जब विलयन की जब विलयन की सतह पर परासरण दाब से अधिक दाब प्रयुक्त किया जाता है, जो जल के अणु अधिक सांद्रता वाले विलयन से कम सांद्रता वाला विलयन की ओर जाते रहता है, उसी को कहा जाता है, ठीक। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, वांट हॉफ गुणनांक किसे कहते हैं, तो देखिए असामान्य मानों की व्याख्या करने के लिए वांट हॉफ ने एक नया गुणनांक का समावेश किया जिसे वांट हॉफ गुणनांक कहते हैं। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, मोललता की परिभाषा दीजिए। तो एक किलोग्राम विलायक में किसी विलय की मोलों की संख्या को मोललता कहा जाता है, ठीक है। चलिए।